मलेशियाई पाम तेल वायदा में लगातार पाँचवें सत्र में गिरावट दर्ज की गई है। अन्य तेलों की कमजोरी से इंडोनेशिया में भरपूर सप्लाई के चलते मलेशिया पाम के सेंटीमेंट को कमजोर कर दिया है। बुरसा मलेशिया डेरिवेटिव एक्सचेंज में भी शुरुआती कारोबार में गिरावट देखने को मिली। दरअसल बीते चार सत्रों में पाम वायदा के कॉन्ट्रैक्ट में नौ फीसद की गिरावट आ चुकी है। वहीं डालियन का भी सबसे सक्रिय सोया तेल कॉन्ट्रैक्ट जीरो दशमलव दो पाँच फीसदी गिरता हुआ दिखाई दिया है। सीबोर्ड यानी शिकागो बोर्ड ऑफ ट्रेड पर सोया तेल की कीमतें कमजोरी के साथ कारोबार कर रही हैं। एक से 25 सितंबर के लिए मलेशियाई पाम तेल उत्पादों का निर्यात एक महीने पहले के आंकड़ों के मुकाबले 18 से 20 फीसद तक बढ़ गया है। वहीं मालवा निमाड़ में धूप निकलने के साथ नई फसलों की आवक शुरू हो गई है। मंडी में बुधवार को नए सोयाबीन की आवक देखने को मिली और बत्तीस बोरी नया सोयाबीन मंडी में पहुँचा। हालाँकि नमी ज्यादा होने से भाव चार हजार से सैंतालीस सौ रुपये प्रति क्विंटल के बीच ही देखने को मिले। इंदौर मंडी में भी ढाई हजार बोरी नई सोयाबीन की आवक दर्ज की गई है। भाव नीचे में सिर्फ पच्चीस सौ तो ऊपर में सैंतालीस सौ रुपये देखने को मिले, जबकि पुरानी सोयाबीन के भाव पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल पर बोले जा रहे हैं। Bureau report, market times TV.